Hello friends, welcome to my YouTube channel Nisha Study Point. Guys, आज हम करने वाले हैं william_wordsworth के द्वारा लिखा गया एक पेट्रार्कन सोनेट, जिसका नाम है कंपोज्ड अपॉन Westminster Bridge, जिसे william_wordsworth ने 3 सितंबर 1802 में कंपोज किया। इस पोएम में पोइट ने वेस्ट, Westminster Bridge के बारे में बात की है और पोइट उसी पर खड़े हुए हैं और लंदन और टेम्स रिवर को देख रहे हैं। तो लगभग उस टाइम पर सुबह के 5 या 6 बजे होंगे और जो पोइट हैं वो लंदन और टेम्स रिवर के बारे में बता रहे हैं। और जिस ब्रिज के ऊपर पोइट खड़े हुए हैं उसी के नीचे से जो टेम्स रिवर है वो बह रही है। सो गाइज, टाइम वेस्ट न करते हुए हम इस पोएम को शुरू करते हैं। Earth has not anything to show more fair. अब पोइट कहते हैं कि जो ये अर्थ है इस पर इस जगह से कोई भी अच्छी खूबसूरत जगह नहीं है। यहाँ पर पोइट Westminster Bridge की बात कर रहे हैं जो कि बहुत ही सुंदर दृश्य वहाँ से लग रहा है। Dull would he be of soul who could pass by. अब पोइट कहते हैं कि कोई मूर्ख ही होगा, कोई डल व्यक्ति ही होगा जो यहाँ से गुजरा होगा। A sight too touching in its majesty, जिसकी नज़रें इस सुंदर दृश्य को देखकर भी नहीं देख पाई होंगी या फिर इस सुंदर दृश्य पर किसी की नज़र न पड़ी होगी, वो कोई मूर्ख व्यक्ति ही होगा। This city now doth like a garment wear the beauty of, of the morning. Poet city की बात कर रहे हैं कि ये जो सिटी है वो इतनी सुंदर लग रही है कि जैसे कि उसने सुबह की जो खूबसूरती है उसको गारमेंट बनाकर पहन लिया हो। साइलेंट बियर, और ये जो सुबह है, ये जो मॉर्निंग है वो बहुत ही शांति देने वाली है और बहुत सुंदर है क्योंकि जो चारों तरफ वो नेचुरल है सब। और यहाँ पर पोइट सुबह के 5 या 6 बजे की बात कर रहे हैं। Ships, towers, domes, theatres and temples lie. ये जो चीज़ें हैं, शिप्स हैं, टावर्स हैं, डोम्स हैं, थिएटर हैं और टेम्पल्स हैं, ये सब open into the fields and to the sky. ये जो सब चीज़ें हैं जो पोइट ने बताई हैं वो फील्ड्स और स्काई तक ओपन हैं। और bright and glittering in the smokeless air. अब पोइट वहाँ के सीन की बात कर रहे हैं कि इस सीन पर सूरज की जो ब्राइट और ग्लिटरिंग लाइट है वो पड़ रही है और यहाँ पर जो एयर है वो स्मोकलेस है, यानी कि वहाँ पर कोई भी चिमनी वगैरह उनसे धुआँ नहीं है या वहाँ पर कोई भी प्रदूषण नहीं है। Never did sun more beautifully sleep in the in his first splendour valley rock or hill. यहाँ पर स्टेप का मीनिंग है कवर करना और फर्स्ट स्प्लेंडर का मीनिंग है मॉर्निंग का सीन। और पोइट कहते हैं कि सुबह सुबह सूरज ने भी इन वैली रॉक और हिल को इतना कवर नहीं किया होगा। Never saw I never felt a calm so deep. ना मैंने कभी देखा है और ना ही कभी फील किया है। ये जो डीप शांति है उसको मैंने ना कभी देखा और ना कभी फील किया है। The river glideth at his own sweet will. जो ग्लाइडेथ होता है वो होता है ग्लाइड, धीरे धीरे मूव करना। और ये जो टाइम्स रिवर है वो धीरे धीरे मूव कर रही है। अब ये जो लास्ट की दो लाइनें हैं उनको ध्यान से सुनना। Dear God the very houses seen seem asleep, कि ये जो लंदन के हाउसेज हैं उनमें सब लोग सो रहे हैं, वहाँ रहने वाले सब सो रहे हैं। And all that mighty heart is lying still, और ये जो सिटी है वो ऐसे लग रही है जैसे कि किसी की बॉडी है जो वो पीसफुली सो रही है या आराम कर रही है।
सो गाइज़, वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। और साइड में जो बेल आइकन का बटन है उसको दबाना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। और कमेंट्स में बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी।